नमस्कार, Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। पहले देखेंगे लास्ट सेशन का एक क्विक रिकैप। पिछला सेशन जो हमारा आम बजट पर आधारित था, उसका पहला सवाल था दो हज़ार उन्नीस बीस का आम बजट किसने पेश किया? तो यह बजट निर्मला सीतारमन ने पेश किया था। दूसरा सवाल था, क्रय शक्ति की दृष्टि से भारत विश्व की कौन सी अर्थव्यवस्था है? इसका उत्तर है तीसरी अर्थव्यवस्था। तीसरा सवाल था, मनरेगा के तहत होने वाले व्यय को बढ़ाकर कितना किया गया है? तो इसका सही जवाब है साठ हजार करोड़ रुपए। चौथा सवाल था, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के पुनर्पूंजीकरण के लिए कितने रुपए देने की बात कही गई है? तो इसका सही उत्तर है सत्तर हजार करोड़। पांचवा सवाल था, राजस्व प्राप्तियों में से किसका योगदान सर्वाधिक रहने का अनुमान है? तो इसका उत्तर है निगम कर। छठा सवाल था, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सरकार का सर्वाधिक व्यय बताया गया है? तो इसका उत्तर है करों एवं शुल्कों में राज्यों का हिस्सा। सातवां सवाल था, प्रधानमंत्री कर्म योगी मानधन योजना कितने रुपए से कम वार्षिक कारोबार करने वालों के लिए है? तो इसका उत्तर है डेढ़ करोड़। आठवां सवाल था, पावर कनेक्टिविटी अवसंरचना को सुदृढ़ बनाने के लिए कौन सा मॉडल दिया गया है? तो इसका उत्तर है वन नेशन वन ग्रिड। नौवां सवाल था, वित्तीय वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में प्रत्यक्ष कर राजस्व बढ़कर कितने फीसदी हुआ है? तो इसका सही उत्तर है अठहत्तर प्रतिशत। लास्ट क्वेश्चन था, बजट के अनुसार एफ डी आई इनफ्लो में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है? तो इसका सही जवाब है छह प्रतिशत। अब देखते हैं पिछले सेशन का अभ्यास प्रश्न। सरकार ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए विनिवेश प्राप्ति के लिए कितना लक्ष्य रखा है? एक लाख करोड़, एक लाख पाँच हजार करोड़, दो लाख करोड़ या दो लाख पाँच हजार करोड़। सरकार ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए विनिवेश प्राप्ति के लिए एक लाख पाँच हजार करोड़ रुपए का लक्ष्य रखा है। हालांकि दो हज़ार उन्नीस बीस के अंतरिम बजट में सरकार ने नब्बे हजार करोड़ रुपए का लक्ष्य रखा था। तो पिछले सेशन के अभ्यास प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी एक लाख पाँच हजार करोड़ रुपए। तो अब देखते हैं आज का पहला सवाल। पाकिस्तान के साथ लगी सीमा रेखा को घुसपैठ विरोधी बनाने के लिए लॉन्च किए गए अभियान का नाम क्या है? ए संकट मोचन, बी सुदर्शन, सी सहयोग या डी कश्मीर ऑल आउट।
बी एस एफ यानी सीमा सुरक्षा बल ने पंजाब और जम्मू में पाकिस्तान सीमा पर घुसपैठ को रोकने के लिए एक बड़ा अभियान शुरू किया है। इस अभियान को सुदर्शन नाम दिया गया है। यह ऑपरेशन भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा को कवर करेगा। आपको बता दें, जम्मू में पाकिस्तान के साथ संवेदनशील अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई चार सौ पचासी किलोमीटर और पंजाब में पाँच सौ तिरपन किलोमीटर है। तो पहले सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी सुदर्शन। दूसरा सवाल है, दो हज़ार उन्नीस से पच्चीस के बीच किस देश के सिविल सेवकों को भारत प्रशिक्षण देगा? A Sri Lanka, B Nepal, C Bangladesh या डी म्यांमार। दो हज़ार उन्नीस से पच्चीस के बीच लगभग अठारह सौ बांग्लादेशी सिविल सेवकों को भारत में प्रशिक्षण दिए जाने की योजना है। यह प्रशिक्षण मसूरी स्थित National Centre for Good Governance में दिया जाएगा। यह प्रशिक्षण इसी साल फरवरी में India Bangladesh Joint Consultative Commission की पांचवी बैठक में एक एम ओ यू पर बनी सहमति के तहत दिया जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी बांग्लादेश। अगला सवाल है, हज यात्रियों की सुविधा के लिए विकसित किए गए ऐप का नाम क्या है? A Indian Hajj Information System, B Indian Hajj Intelligence System, C Indian Hajj Introduction System या D Indian Hajj Incentive System. Bharat सरकार की पहल डिजिटल इंडिया के तहत हज यात्रियों की सुविधा के लिए एक ऐप विकसित किया गया है। इस ऐप का नाम है Indian Hajj Information System. Saudi अरब में लॉन्च किए गए इस ऐप का मकसद हज की प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाना है। अभी यह ऐप तीन भाषाओं में काम कर रहा है। ये भाषाएं हैं हिंदी, उर्दू और अंग्रेजी। इसमें समय के साथ क्षेत्रीय भाषाओं को भी जगह दी जाएगी। तो इस सवाल का सही जवाब है option A Indian Hajj Information System. अगला सवाल है, हेनले पासपोर्ट सूचकांक दो हज़ार उन्नीस में भारत को कौन सी रैंक मिली है? A eighty third, B eighty fourth, C eighty fifth या डी एटी सिक्स्थ। हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट सूचकांक दो हज़ार उन्नीस में भारत को छियासीवीं रैंक मिली है। भारत के साथ मॉरिटानिया और साओ टोमे एंड प्रिंसिपे संयुक्त रूप से छियासीवें पायदान पर हैं। इसमें भारत ने अट्ठावन पॉइंट स्कोर किया है। इसका अर्थ है कि भारतीय नागरिक दुनिया के अट्ठावन देशों में बिना प्रियर वीजा के जा सकते हैं। इस सूचकांक में जापान और सिंगापुर को संयुक्त रूप से पहला स्थान मिला है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी एटी सिक्स्थ।
अगला सवाल है, कनाडा ओपन बैडमिंटन पुरुष एकल के फाइनल में भारत के केपी कश्यप किस खिलाड़ी से हार गए हैं? A Kento Momota, B Chen Long, C Li Shi Feng या D Sameer Verma. Canada Open badminton पुरुष एकल के फाइनल में भारत के पी कश्यप चीन के ली she Feng से हार गए हैं। कश्यप फाइनल मैच में बाईस बीस, चौदह इक्कीस और सत्रह इक्कीस के स्कोर से हार गए। यह टूर्नामेंट कनाडा के मार्किन मैकफेल सेंटर में खेला गया। तो इस सवाल का सही जवाब है option C Li Shi Feng. अगला सवाल है, तेलंगाना में वृक्षारोपण के लिए किस देश से सहायता ली जा रही है? A Japan, B Israel, C चीन या डी मलेशिया। तेलंगाना में वृक्षारोपण के लिए वन विभाग जापान से सहायता ली जा रही है। जापानी तकनीक मियावकी की मदद से हरियाली को बढ़ाए जाने का प्लान है। तेलंगाना के खम्माम जिले के वेलुगुमतला अर्बन पार्क में एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर इस कार्यक्रम पर काम किया जाएगा। यह पहल तेलंगाना के तेलंगाना कु हारिता हारम कार्यक्रम के तहत की जा रही है। यह तेलंगाना सरकार का फ्लैगशिप कार्यक्रम है। इसके तहत चौबीस फीसदी वृक्ष क्षेत्र को बढ़ाकर तैंतीस फीसदी करने की योजना है। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए जापान। अगला सवाल है, हाल ही में भारत के किस शहर को विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया गया है? A Jodhpur, B Jaipur, C Gaya या डी दरभंगा। हाल ही में यूनेस्को ने जयपुर को सांस्कृतिक शहर के तौर पर विश्व धरोहर स्थल की सूची में शामिल किया है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की तैंतालीसवीं बैठक के बाद यह घोषणा की गई। अब इसके साथ ही भारत में विश्व धरोहर स्थलों की संख्या अड़तीस हो गई है। आपको बता दें, यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में सांस्कृतिक शहर के तौर पर शामिल होने वाला पहला शहर अहमदाबाद है। अहमदाबाद को दो हज़ार सत्रह में इस सूची में शामिल किया गया था। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी जयपुर। अगला सवाल है, हाल ही में पर्यावरण मंत्रालय द्वारा चार जानवरों के पॉपुलेशन मैनेजमेंट पर एक पायलट परियोजना लॉन्च की गई है। इनमें से किस जानवर का नाम इस प्रोजेक्ट में नहीं है? ए हाथी, बी बंदर, सी नीलगाय या डी हिरण। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने चार जानवरों मसलन हाथी, बंदर, नीलगाय और जंगली सुअर के पॉपुलेशन मैनेजमेंट के लिए एक पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च किया है। इसमें जानवरों के इम्यूनो कॉन्ट्रासेप्शन पर काम करने की योजना है।
इसके तहत जानवरों के गर्भ धारण करने की क्षमता पर नियंत्रण किया जाता है। यह परियोजना सबसे पहले उत्तराखंड में शुरू की जाएगी। इसके बाद पूरे देश में इसे कार्यान्वित किया जाएगा। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन डी यानी हिरण। अगला सवाल है, जीरो बजट कृषि क्या है? ए बिना लागत वाली कृषि, बी सरकार द्वारा पूर्ण सहायता वाली कृषि, सी बिना सिंचाई वाली कृषि या डी तकनीक मुक्त कृषि। हाल ही में वित्तीय वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए जारी बजट में जीरो बजट कृषि यानी जीरो बजट फार्मिंग पर चर्चा की गई। भारतीय कृषक और कृषि विशेषज्ञ सुभाष पालेकर इसके जनक कहे जाते हैं। इन्होंने इसकी शुरुआत लगभग पच्चीस साल पहले की थी। आपको बता दें, जीरो बजट फार्मिंग एक तरह की प्राकृतिक कृषि है। इसमें रासायनिक उर्वरक पर खर्च न करके प्राकृतिक खाद का इस्तेमाल किया जाता है। इनमें पोषक तत्वों को प्राकृतिक खाद, मिट्टी और प्रकृति से प्राप्त किया जाता है। तो इस सवाल का सही जवाब होगा ऑप्शन ए बिना लागत वाली कृषि। अब देखते हैं आज के सेशन का आखिरी सवाल। मालाबार रिवर फेस्टिवल किस राज्य में आयोजित किया जाना है? A Tamil Nadu, B Goa, C Maharashtra या डी केरल। आगामी छब्बीस से अट्ठाईस जुलाई के बीच केरल के कोझिकोड जिले में मालाबार रिवर फेस्टिवल के छठे संस्करण का आयोजन किया जाएगा। केरल पर्यटन विभाग इसको आयोजित करेगा। इसका आयोजन इरुवांझीपुझा और चलीपुझा नदी के किनारे किया जाएगा। यह एक अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम है जिसमें पंद्रह देशों के कयाकर्स हिस्सा लेंगे। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी केरल। आइए अब नोट करते हैं आज का प्रैक्टिस क्वेश्चन। पोलैंड के कुटो एथलेटिक्स मीट में महिलाओं की दो सौ मीटर रेस में स्वर्ण पदक किसने जीता है? A Hima Das, B Rajwinder Kaur, C Chitra Unnikrishnan या डी संजीवनी बाबूराव। आप इस सवाल का सही जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। कल कुछ नए सवालों और इस सवाल के सही जवाब के साथ हम फिर से मिलेंगे। नमस्कार।